Kya Duniya Khatam hone wali hai? क्या वाकई हम जिस दुनिया में जी रहे हैं उसका अंत निकट आ चुका है, यानी हम प्रलय के बहुत करीब हैं? Doomsday Clock के बारे में तो आप सब लोग ही सुन रहे हैं और Doomsday Clock को अगर बात करें तो कयामत की घड़ी कहा जाता है, यानी कयामत की घड़ी ये बताती है कि दुनिया कब खत्म होने वाली है। क्या हम उस अंत के बहुत निकट हैं जिसके बारे में कोई नहीं सोचना चाहता? हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जो हम कयामत यानी हम प्रलय के बहुत करीब हैं। प्रलय उस शब्द को कहते हैं कि जब दुनिया खत्म होने वाली है, और जब दुनिया खत्म होगी तो हम में से कोई भी नहीं बचेगा। अभी आप लगातार देख रहे हैं कि Doomsday Clock 2023 क्या कहता है कि वैज्ञानिकों ने उस घड़ी को 90 सेकंड पर कर दिया है। आप इसका मतलब समझते हैं क्या दुनिया खत्म होने वाली है और वैज्ञानिकों ने इसे 90 सेकंड पर कर दिया है, यानी हम उस वक्त तक पहुंच चुके हैं जब इस दुनिया को बिल्कुल खत्म हो जाएगी, यानी दुनिया जो है नस्ते नाबूद हो जाएगी। तो अभी आपको ये बता दें कि आप लगातार काफी दिनों से सोशल मीडिया पर सुन रहे हैं Doomsday Clock 2023। Doomsday Clock 2023 को वैज्ञानिकों ने 90 सेकंड पर कर दिया है। सबसे पहले आपको ये बता देते हैं कि इसका कारण क्या है। इसका कारण है जो यूक्रेन और रशिया के बीच में युद्ध छिड़ा हुआ है, सबसे बड़ा कारण वही है, क्योंकि लगातार परमाणु हमला जो है वो होने वाला है और इस तरह की जिस तरह से बता दें दबाव बना रहा है रशिया यूक्रेन पे। तो वैज्ञानिक ये मान रहे हैं कि हम खतरे के बहुत करीब हैं और खतरा कोई छोटा नहीं, यानी दुनिया में हम सब इतनी आज़ादी से जो घूम रहे हैं, एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, मैं आपके सामने खड़ी हूँ, ऐसा कुछ नहीं होगा, दुनिया खत्म हो जाएगी। दुनिया एक बार फिर प्रलय के बहुत करीब है और ऐसा वैज्ञानिक बार-बार उन्नीस सौ सत्तानवे से कह रहे हैं कि हम खतरे वाली दुनिया में जी रहे हैं। खतरे वाली दुनिया क्या है कि उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद वैज्ञानिकों का लगातार कहना है कि ये दुनिया जो है वो खत्म होने वाली है। और Doomsday Clock पर 12 बजने का मतलब आप समझ सकते हैं, Doomsday Clock पर जब 12 बजेंगे तब दुनिया खत्म हो जाएगी। तो वैज्ञानिक ऐसा कभी नहीं चाहेंगे कि उस घड़ी पर यानी कयामत की घड़ी पर कभी 12 बजे, हमेशा उस घड़ी को थोड़ा पीछे रख दिया जाता है ताकि दुनिया नस्ते नाबूद ना हो। और इसका सबसे बड़ा कारण जो है वो रशिया और यूक्रेन का युद्ध माना जा रहा है, जिसमें लगातार परमाणु हमले की जो है आशंकाएं जताई जा रही हैं। और वैज्ञानिक इसका कारण जो मानते हैं और वैज्ञानिक इसका कारण बताते हैं और जिसके सर पर ठीकरा फोड़ते हैं वो है हमारे देश के लीडर, जिनके पास बात करने के लिए बहुत से पॉजिटिव नोट है, बहुत से स्टेटमेंट्स हैं, लेकिन वो कभी बात नहीं करते। वो इस चीज से पीछे भाग रहे हैं, लेकिन वैज्ञानिक कह रहे हैं कि हम खतरे में जी रहे हैं, कब ये दुनिया खत्म हो जाए और पता ना चले। और वैज्ञानिकों का साफ तौर पर कहना है कि हमें अपने लीडरों से अपील करनी चाहिए कि शांति का माहौल बनाए रखें और आश-, आशा करें, अ, दुआएं करें कि उस घड़ी पर कभी 12 ना बजे ताकि प्रलय का दिन वो करीब ना आए।
और अभी आपको बता दें कि 2023 में उस घड़ी को जो है वो 90 सेकंड पे रखा गया है। 1947 से ये कह रहे हैं उस घड़ी को सात मिनट पर रखा गया था। फिर उसके बाद में उस घड़ी की बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे की जहाँ पर बात करते हैं, उस घड़ी को जो है वो सेट किया गया और उस घड़ी को सतारह मिनट पर रखा गया। और जब उस घड़ी को सतारह मिनट पर रखा गया, तब भी हम थोड़ा बहुत बच गए थे। फिर 2022 का समय आया तो उस घड़ी को 100 सेकंड पे कर दिया गया। अब 100 सेकंड से 2023 में वैज्ञानिकों ने उसे घटाकर 10 सेकंड कम कर दिया, अब उसे 90 सेकंड पर रख दिया गया है। यानी दुनिया खत्म होने के बहुत करीब है और ये तबाही का संकेत हमें देती है डूम्स क्लॉक, डूम्सडे क्लॉक, जिसे हम कहते हैं कयामत की घड़ी। और रात्रि की, जिससे मध्य रात्रि में 12 बजने का मतलब है कि विश्व का अंत हो जाएगा। और ये कयामत की घड़ी जो है, इसे बुलेटिन ऑफ एटॉमिक साइंटिस्ट द्वारा निर्धारित किया गया है, उन्होंने ही इसे बनाया है घड़ी को। और साथ ही साथ आपको बता दें कि सबसे बड़ा कारण यही है जो रशिया और यूक्रेन के बीच में अभी तक युद्ध जो है वो पूर्ण विराम नहीं लगा रहा, यानी वो युद्ध खत्म नहीं हो रहा। इसे देखते हुए वैज्ञानिकों ने परमाणु हमले की आशंका जताई है और महाविनाश के लिए केवल 90 सेकंड का समय जो है वो सेट कर दिया है। गंभीर खतरे में हम सब जी रहे हैं, ऐसा वैज्ञानिकों का कहना है। और उनका कहना है कि इससे पहले कयामत आ जाए, अपने सब लीडर्स के आगे जो है हाथ दौड़े जोड़े कि शांति वाला वक्त वापस लेके आए। और हम उन्नीस नाइनटीन फोर्टी सेवन से ये कह रहे हैं कि दुनिया लगातार जो है वो खत्म हो जाएगी। हम किस दुनिया में जी रहे हैं जिस दुनिया का पता नहीं है कि वो कब खत्म हो जाए। और तबाही को रोकना होगा। राहिल ब्रोसेन जो कहते हैं हम तबाही को किस तरह से रोकते हैं वो सुनिए। अमेरिका सरकार नाटो सहयोगियों और यूक्रेन के पास बातचीत के लिए बहुत सारे चैनल्स हैं। नेताओं से आग्रह है कि वो इस घड़ी को पीछे करने में अपनी पूरी ताकत लगाए। उन्होंने आगे कहा है कि यूक्रेन पर रूस के परमाणु हमले की बार-बार धमकियां हैं, विश्व को तबाही की ओर ले जाने का संकेत है, इससे किसी भी तरह रोकना होगा। और साथ ही साथ हुआ क्या था वो बता दें। 1947 से दे रही है खतरी, आ, मतलब घड़ी जो दे रही है वो खतरे का संकेत दे रही है। और डूम्स क्लॉक एक सांकेतिक घड़ी है, यही घड़ी बताती है कि कब दुनिया खत्म होगी, कब प्रलय आएगा। इसके बारे में वो क्या-क्या जानकारी देती है, जो महामारी है उसके बारे में भी ये घड़ी बताती है। परमाणु और जलवायु संकट के कारण जो भी तबाही होगी उसे ये पहले ही बता देती है। यानी जो हमारे साइंटिस्ट हैं कहीं ना कहीं उन्हें पहले से पता था कि कोविड वायरस आने वाला है और उन्होंने कहा भी था कि एक समय में दुनिया में ऐसा वायरस आएगा जब दुनिया को लगेगा कि हम बिल्कुल खत्म होने वाले हैं, और ऐसा हुआ। यानी ये घड़ी जो है ये फ्यूचर प्रेडिक्ट करती है और ऐसा होता है, वैज्ञानिकों का कहना है।
और 1947 से ये घड़ी बताती आ रही है कि दुनिया प्रलय से कितनी दूर है। 1947 में महाविनाशनी के लिए सात मिनट का समय निर्धारित किया गया था। 1991 में 17 मिनट का और 2000 जहां 22 की बात करें 100 सेकंड पर रखा गया है। अब 2023 में है हम, अब इसे 90 सेकंड पर सेट किया गया है। अगर आप लोग भी जानते हैं कि दुनिया की तबाही ना हो, कयामत का दिन ना आए जैसा लिखा गया है, अगर आप भी चाहते हैं कि प्रलय का वो दौर ना आए, तो आप सब लोग जो है वो शांति बनाए रखें। ज्यादा तो लीडर्स के लिए है क्योंकि उन्हीं के भड़काऊ भाषण जो है वो कभी शांति रहने नहीं देते। और अभी जो इसका मेन कारण बताया जा रहा है वो रशिया और यूक्रेन का युद्ध है, जब बार बार रशिया जो है वो परमाणु हमले की चेतावनी दे रहा है। हो सकता है रशिया ऐसा कर भी दे अगर उस पर थोड़ा सा अमेरिका का दबाव ना हो। तो ये सारी बातें जो है अमेरिका कहीं ना कहीं एक शॉर्ट नोट पर सुलझा सकता है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं रहा। जब प्रलय का वो दिन आएगा, ना अमेरिका रहेगा, ना यूक्रेन, ना पूरा भारत, ना ही दुनिया में कोई भी रहेगा और ना ही वो रशिया भी रहेगा जो बार बार परमाणु हमले की धमकी दे रहा है। इस डूम्स क्लॉक के बारे में आपका क्या कहना है 2023 में, उसे जरूर कमेंट बॉक्स में साझा कीजिएगा।